Hello my dear student friends, इस ट्यूटोरियल में हम Class 12 English core का जो चैप्टर है Indigo फिफ्थ चैप्टर है, उसको स्टडी करेंगे। और ये जो गांधी जी के तीन बंदर आप देख रहे हैं ना, ना गांधी जी के तीन बंदर ही कहा जाता है ना कि बुरा मत बोलो, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो। तो जी हाँ, ये दुनिया के महानतम व्यक्तियों में से महात्मा गांधी जी के बारे में इस पर हम पढ़ेंगे। महात्मा गांधी जी का जो प्रथम सत्याग्रह था चंपारण में, तो उससे रिलेटेड है। और ये ऑथर के बारे में ऑलरेडी यहाँ लिखा है, आप पढ़ सकते हैं। क्या मैं यहाँ पे वीडियो में इसके बारे में बताऊँ? हाँ, ये है कि Louis Fischer जो हैं, उन्होंने गांधी जी को बड़े नज़दीक से देखा था, किस प्रकार से उनका स्टाइल होता था, किस प्रकार की पर्सनालिटी थी। तो न्यूयॉर्क टाइम्स हो गया, द सैटरडे रिव्यू एटसेट्रा में लिखा भी करते थे, different European Asian publications rated. लेकिन ये जो the life of Mahatma Gandhi की बहुत फेमस बुक है, आप वो अमेजन और फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगी, आप पढ़ सकते देख सकते हैं। वेल अक्लेम्ड, वेल मतलब काफ़ी प्रशंसित किताब है। तो उसमें उन्होंने महात्मा गांधी जी की बायोग्राफी दी है उसमें। और यहाँ पे भी बताया गया है कि जो टाइम्स एजुकेशनल सप्लीमेंट में उसे best ever book written Mahatma Gandhi माना गया है ना। टाइम्स एजुकेशनल सप्लीमेंट जो है एजुकेशन, न्यूज़ और जॉब्स और उनके रिसोर्सेज से रिलेटेड पब्लिकेशंस करता है। तो अब यहाँ पर हम एंटर करते हैं। और अगर आप हमारे ट्यूटोरियल के पहले वीडियोस को देख चुके हैं तो आप जानते होंगे कि ये जो कुछ भी आपको नज़र आ रहा है सब कुछ आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा। स्टडी मटेरियल्स, इससे रिलेटेड पैरावाइज एक्सप्लेनेशन वीडियो तो हम बना ही रहे हैं, different question answers, text book के एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स, बोर्ड में पूछे गए क्वेश्चन आंसर्स सब आपको मिल जाएगा और आप हमारी भी हेल्प ले सकते हैं। तो चलिए टेक्स्ट में एंटर करते हैं। और यहाँ पे आई जो है वो फर्स्ट पर्सन जो बायोग्राफर है उसके लिए है, मतलब Louis Fischer साहब के लिए है। तो वो बता रहे हैं कि जब मैंने गांधी जी को फर्स्ट विजिट किया था और 1942 में विजिट किया था उनके आश्रम, उनका आश्रम है सेवाग्राम के नाम से जाना जाता है, सेंट्रल इंडिया। तब भाई आज तो डिफरेंट डिफरेंट नेम से, तब सेंट्रल इंडिया था जिसमें आपका मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ वगैरह, महाराष्ट्र का भी हिस्सा आ जाया करता था, और गुजरात का ये जो सेवाग्राम इलाका है वहीं आ जाता था। तो बता रहे गांधी जी ने वहाँ पे कहा था कि मैं, अब ये गांधी जी के लिए आया है, कि मैं आपको बताता हूँ कि वास्तव में ऐसा क्या हुआ कि मैंने ये निर्णय लिया, ये फैसला किया, मतलब अपना मन पक्का बना लिया कि मैं I will urge the departure of the British. अब ये टर्म यहाँ पे यूज किया गया ना, तो अर्ज का मतलब होता है कि भाई प्रेरित करना, फोर्स करना, मजबूर करना, समझाना कि भाई ऐसा काम करो। तो यहाँ पे अर्ज का मतलब है कि force the departure of the British. Departure मतलब चले जाना, तो अंग्रेजों का भारत से हटाना, उनको भगा देना एक प्रकार से, दिस इज कॉल्ड अर्ज। तो ये जो डिसीजन मेरे मन में पक्का बना है 1917 में बना। तो वो कहते हैं कि भारत में आने के बाद, आप जानते हैं कि 1915 में वो साउथ अफ्रीका से लौटे थे भारत में, ऑलरेडी बहुत चर्चित हो चुके थे, महात्मा गांधी के नाम से जाने जाने लगे थे। तो कुछ दिन रह के यहाँ कोई स्टडी करना चाहते थे यहाँ सिचुएशन को, लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि 1917 में उन्हें फिर कदम उठाना पड़ा भारत में। तो 1917 ही उनके भारत में जो कुछ भी करना चाहते थे, उनके पक्के डिसीजन की शुरुआत 1917 से हुई। जिस चंपारण सत्याग्रह उनका पहला सत्याग्रह था। हम्म, पहले तीन सत्याग्रहों में ये फर्स्ट था। तो चलते हैं, देखते हैं क्या लिखा है।
ही मतलब महात्मा गांधी जी, तो वो दिसंबर में 1916 में जो एनुअल कन्वेंशन था, मतलब कि सम्मेलन, मतलब इकट्ठा होना, दैट इज़ कन्वीन करना, लोगों को इकट्ठा बुलाना, तो उनका जो सालाना कन्वेंशन था जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का था, और इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो एनुअल कन्वेंशन वो तो अभी भी होता है और ये दिसंबर में ही होता है, ऐसा मतलब नॉर्मली उनका जो शेड्यूल रहता है दिसंबर में करते हैं। तो ये लखनऊ में था अधिवेशन, है ना, दिसंबर 1916 की बात है। तो वहाँ पे 2301 प्रतिनिधि आए हुए थे, मेंबर्स जो भी हैं कांग्रेस के वो आए हुए थे वहाँ पे, और भी जिन लोगों को बुलाया गया होगा, तो और बहुत से विजिटर्स भी थे वहाँ पे। तो वहाँ पे जो कार्रवाई चल रही थी, प्रोसीडिंग्स चल रही थी, तो गांधी जी ने वहाँ पे रिकाउंट, गांधी जी रिकाउंटेड मतलब होता है कि जब आप पुरानी किसी याद को ताज़ा करके लोगों को बताते हैं, you tell about that, then it is recounting. तो उन्होंने कुछ अपनी पुरानी बात बताई कि एक पीजेंट था, वो मेरे पास आया और वो looking like any other peasant, वो जैसे और किसान होते हैं वैसे किसान वो भी दिख रहा था, मतलब लाइक एनी अदर पीजेंट। और भारत की बात है, पुअर था और इमेसिएटेड था। इमेसिएट का मतलब ये हो गया कि पतला, दुबला, कमज़ोर, और आप कह सकते हो कि पुअर मतलब शक्तिहीन दिखाई दे रहा था, कहीं से भी बहुत चीयरफुल और लाइवली नहीं था। उसने कहा, मैं राजकुमार शुक्ला मेरा नाम है और मैं चंपारण से आया हूँ और मैं चाहता हूँ, मतलब I want कि आप भी मेरे डिस्ट्रिक्ट में आएँ, कम टू माय डिस्ट्रिक्ट, मेरे ज़िले में आएँ और चंपारण में आएँ। और गांधी जी ने कभी ये सुना ही नहीं था इस जगह का नाम। और ये कहाँ पे बसा हुआ था? Foothills of the towering Himalayas, मतलब जो बड़े बड़े पहाड़ हैं हिमालय की श्रेणी में, तो वहाँ पर ये बसा हुआ है, उनकी तलहटी बसा हुआ है और किंगडम ऑफ नेपाल के नज़दीक है, ऐसा उनको लोगों ने बताया होगा ना। नेपाल से बॉर्डर लगता है चंपारण का, तो वही है। Under an ancient arrangement, ancient arrangement, ancient मतलब ओल्ड, अरेंजमेंट मतलब व्यवस्था, तो पुरानी व्यवस्था के अनुसार जो पुराना सिस्टम चला रहा था उसके अनुसार क्या था कि चंपारण के पीजेंट्स थे वो शेयर क्रॉपर थे। हम्म, देखिए शेयर का मतलब होता है कि एक दूसरे से बांटना, क्रॉपर का मतलब फसल उगाने वाले। तो शेयर क्रॉपर्स वो होते हैं जो बटाई वाली खेती करते हैं, मतलब जो भी उनका उत्पादन होता है उसमें से वो शेयर करते हैं दूसरों से भी। और यहाँ पे शेयर क्रॉपर वास्तव में Indigo से रिलेटेड है कि जहाँ पर अंग्रेज उन्हें फोर्स करते थे कि भाई आप जो भी फसल उगा रहे हो उसमें उसी खेत में कुछ हिस्से में आप Indigo उगाओ, मतलब जिसे हम नील कहते हैं, जिससे डाई बनती है और वो सफ़ेद कपड़ों को रंगने के काम आती है। आपके यहाँ भी जो रजाई की खोल वगैरह होती होंगी, जो अब तो बहुत कम चलन हो गया, हमारे स्कूल टाइम में तो आ, हम शर्ट वाइट की जो है उसे नील में रंग के ही लेके जाया करते थे। अब तो सब कुछ खत्म हो गया, लेकिन रजाई की खोल वगैरह अभी भी लोग जो है वो नील में रंग कर ही डालते हैं। और रोबिन नी-, नील बहुत ही फेमस हुआ करती थी उस वक्त, अब तो जल्दी मिलती नहीं, अब तो उजाला नील मिलती है जिसमें वो क्वालिटी नहीं है जो रॉबिन में हुआ करती थी। तो लोग परेशान थे क्योंकि Indigo जो है ना वो खेत की फर्टिलिटी को ख़राब कर देता है, बहुत ही ज़्यादा वाटर रिसोर्सेज यूज़ करता है। और लोगों का मन भी नहीं था, फिर भी उन्हें करना पड़ता था। तो राजकुमार शुक्ला जो है उन्हीं में से एक था, शेयर क्रॉपर था। वो पढ़ा लिखा नहीं था लेकिन रिजोल्यूट था। हम्म, रिजोल्यूट का मतलब होता है कि पक्का इरादा रखने वाला, पक्का मन बना के आया हुआ है कि भाई ये करना ही करना है, मतलब ठान के वो यहाँ पे आया हुआ था मन में कि मैं गांधी जी को लेके ही जाऊँगा अपने यहाँ। तो he had come to the Congress session में आया था and to complain about the injustice. अब वो वहाँ पे गांधी जी का, गांधी जी पे भरोसा करके आया था कि उनको मैं अन्याय के बारे में बताऊंगा जो हो रहा है हमारे साथ, है ना, फेयर ट्रीटमेंट नहीं हो रहा है। और ये इनजस्टिस कौन कर रहा है? लैंडलॉर्ड्स, जो ज़मीन के मालिक हैं, है ना, बड़े बड़े ज़मींदार। बिहार में बड़े बड़े ज़मींदार, बल्कि वहाँ पे भूमिहार तो एक जात भी होती है। हम्म, तो किसी ने शायद प्रोबेबली, है ना, संभवतः बताया होगा कि गांधी जी से बात करो, उनसे अपनी शिकायत बताओ, और जिसने बताया होगा जानता होगा कि गांधी जी ने अफ्रीका में क्या किया है। हम्म, तो उसने गांधी जी से बात की तो गांधी जी टोल्ड शुक्ला, गांधी जी ने शुक्ला जी से कहा कि भाई उनका तो एक अपॉइंटमेंट है कानपुर में, तब कानपुर <laughs> ऐसी इसकी स्पेलिंग लिखी जाती थी। हम्म, आजकल तो K A N P U R हो गया है, जैसे बॉम्बे हमारे समय में बॉम्बे है, मुंबई हो गया। तो कानपुर जो है वहाँ पे उनका कमिटमेंट है, मतलब भाई उन्हें जाना है, उनका शेड्यूल है, जाने के लिए प्रतिबद्ध है, उन्होंने कोई वादा किया होगा, है ना, तो then you are committed, you have to do that. तो उन्होंने कहा कानपुर मेरा एक अपॉइंटमेंट है और मैं भी कमिटेड हूँ to other parts of the India की, मैंने ये है मन बनाया हुआ है कि मैं भारत के अन्य क्षेत्रों में भी जाऊंगा, भ्रमण करूंगा, देखूंगा वहाँ पे परिस्थितियाँ कैसी हैं, है ना, ये मन में है, I have committed to myself, मैंने अपने से वादा किया, एक प्रकार से कह सकते हो। तो शुक्ला ने क्या किया कि वो भी उनके साथ साथ हो लिया, हम्म, जहाँ जहाँ जाते थे उनके साथ रहता था। यही है ना, रिजोल्यूट था अपने माइंड में कि भाई छोड़ना नहीं है, इनको मनाना है अपने काम के लिए। फिर गांधी जी जो है अपने आश्रम में लौट आए जो कि अहमदाबाद में है, है ना, नज़दीक है। और शुक्ला जो है पीछे पीछे उनके <laughs> लगा रहा आश्रम तक, और हफ्तों बीत गए। अब सोचिए आप, लेकिन उसने गांधी जी को छोड़ा नहीं, गांधी जी के साथ लगा रहा, क्योंकि गांधी जी के साथ कई लोग चलते थे तो उनमें वो भी रहता था, और गांधी जी की नज़र रहती होगी कि देखो ये कहीं मुझे छोड़ के जा नहीं रहा, तो एक अपनापन आ जाता है। तो उसने, उसने का मतलब होता है कि शुक्ला जी ने कहा, बैक किया, मतलब अनुनय विनय की, बहुत ही रिक्वेस्ट की हाथ जोड़ के कि कोई एक तारीख तय कर दीजिए ना, चलिए ना हमारे यहाँ, हमारे ज़िले में चलिए ना। गांधी जी जो शेयर क्रॉपर था नहीं, शुक्ला जी से काफ़ी इम्प्रेस्ड हुए उनकी रिजोल्यूटनेस से, है ना, कि शेयर क्रॉपर टेनेसिटी यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है। टेनेसिटी का मतलब होता है कि मन की लगन, हार ना मानने वाला, नॉट यील्डिंग टाइप पर्सन, डटे रहना, लगे रहना। तो उसने देखा कि शेयर जो ये शेयर क्रॉपर है वो मेरा साथ छोड़ ही नहीं रहा है, छोड़ा ही नहीं रहा है, मतलब ही इज़ टेनेसस। तो जब ऐसा होता है ना तो फिर आ, मदद करनी पड़ती है। तो उन्होंने कहा उसकी टेनेसिटी और उसकी जो स्टोरी थी, मतलब जो उसने बताया होगा अपने आ, लोगों के बारे में, तो गांधी जी ने कहा कि आ, मुझे तो फ़िलहाल कलकत्ता में रहना है, अब कोलकाता कहा जाता है, सच एंड सच, मतलब इस तारीख को यहाँ रहना है, इस तारीख को कलकत्ता में वहाँ रहना है, ऐसे ऐसे उन्होंने बताया। तो भाई मेरा तो बहुत ही पहले से शेड्यूल तय है, come and meet me and take me from there. तो ऐसा है कि तुम कलकत्ता में आओ और फिर मुझे वहाँ से लेके चलो जहाँ ले जाना चाहते हो। तो भैया महीनों बीत गए, और Shukla was sitting on his haunches. ओहो, देखिए लगा, मतलब उसकी रिजोल्यूटनेस आप देखिए कि देखिए महीनों बीत गए और फिर भी वो लगा हुआ है। तो Shukla was sitting on his haunches. Haunches मतलब होता है कि भाई आप सीधा सीधा कहा जाए कि अपने हिप के बल पर आप बैठे हुए हो नीचे हैं। तो जहाँ पे गांधी जी ने बताया था कि भाई अपॉइंटमेंट एटसेट्रा है, तो वहाँ पे वो स्पॉट पे, जगह पे, सही जगह पे बैठा हुआ था कलकत्ता में, जहाँ गांधी जी को आना था। गांधी जी आए, मतलब वो आए भी, और वो तब तक इंतज़ार करता रहा जब तक कि गांधी जी फ्री नहीं हो गए अपने कार्यक्रम से, जो भी बोलना वोलना था। और उसके बाद टू ऑफ देम, गांधी जी और शुक्ला जी, बोर्डेड ट्रेन। बोर्डेड का मतलब होता है कि ट्रेन पे चढ़ना, अलाइट का मतलब होता है ट्रेन को छोड़ना, मतलब किसी भी व्हीकल से चढ़ते हो उसके फर्श पे आप कदम रखते हो, देन यू आर बोर्डिंग. तो ट्रेन पे चढ़ गए और ये ट्रेन जो है उन्होंने कहाँ से पकड़ी थी? कलकत्ता से। और कहाँ के लिए पकड़ी? पटना के लिए पकड़ी, जो कि बिहार में, बिहार बड़ा प्रांत था। और शुक्ला जी उसको लेके गए, अपने घर में लेके गए, नहीं अपने घर में नहीं लेके नहीं गए, हाउस ऑफ ए लॉयर, एक वकील के घर में लेके गए, जिसका नाम था राजेंद्र प्रसाद। ओहो, अब सोचिए गांधी जी के कितने चेले थे, हैं, इतने बड़े बड़े। राजेंद्र प्रसाद जी वही हैं जो हमारे बाद में फर्स्ट प्रेसिडेंट बने। और यहाँ भी बताया, ये भी बताया गया कि भाई वो कांग्रेस पार्टी के भी प्रेसिडेंट रहे। हम्म, अब आगे चलते हैं और देखते हैं क्या लिखा है इनके बारे में। आगे कहानी कैसे अनफोल्ड होती है, बायोग्राफी। तो ये राजेंद्र प्रसाद जो है वो शहर के बाहर गए हुए थे, भाई घर पे नहीं थे, लेकिन जो उनके सर्वेंट्स थे वो जानते थे कि शुक्ला जो है एक पुअर योमन है। योमन का मतलब हो गया कि भाई किसान है और स्मॉल फार्मर है, yeoman small farmer. Who pestered, देखिए पेस्टर्ड का मतलब होता है कि अपनी बातों से परेशान कर देना, तंग कर देना, मतलब एक ही बात को बार बार आप कह रहे हो। तो ये भाई जो ये शुक्ला था वो बार बार पीछे जी गांधी जी के लगा हुआ तो वही बात रटता था ना, हमारे यहाँ चलो, हमारे यहाँ चलो। तो इसे कहते हैं पेस्टरिंग। हम भी तंग आके कह देते ना, क्या यार लगा रखा है बार बार वही, पीछा नहीं छोड़ते हो। तो रिपीटेड आप वही चीज़ रिपीट करते रहते हो, तो इसे कहते हैं बार बार वही चीज़ कह के तंग करना। तो शायद कहीं फैल गई थी बात, तभी तो ऐसे करें सर्वेंट जानते थे कि भाई ये तो एक पुराना वही किसान है, मतलब किस तरह किसान जो है Indigo हेल्प में सपोर्ट के लिए कि भाई आके हमारी मदद करिए, कहते रहते हैं, पेस्टर करते रहते। तो so they let him stay on the ground, तो उन्होंने उसे ग्राउंड पे रहने दिया, मतलब ज़मीन पे पड़े रहो। और साथ में जो उनका कंपेनियन और साथी था वो गांधी जी थे। तो दोनों को उन्होंने किसान समझ लिया। गांधी जी देखने में कहाँ लगते थे कोई बहुत ही लाट साहब हैं, तो कहा कि दोनों किसान होंगे, ये किसान जो है अपने अपने मास्टर, ये अब समझ में यहाँ पे देयर क्यों यूज हुआ है, है ना, टू ऑफ देम है, ये है, हेयर आर टू। तो ये लोग अपने मा-, मालिक को, मतलब मास्टर को कहते रहते हैं कि भाई हमारी Indigo शेयर क्रॉपर्स में से हेल्प करा दो, अ, मतलब हमें हेल्प करा दो कि हम छुटकारा पा जाएं। तो दोनों को भैया कहा लाओ ज़मीन पे पड़े रहो। Whom they took another peasant, है ना, गांधी जी को। लेकिन गांधी जी जो है उन्हें इस चीज़ की इजाज़त नहीं थी कि वो वाटर ड्रॉ करें, मतलब पानी निकाल सके कुएं से। लेस्ट, लेस्ट का मतलब यहाँ पे है कहीं ऐसा ना हो जाए, वही वाली बात है कि draw water from the well, well lest some drops from his bucket pollute the entire, कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि कुछ ड्रॉप्स जो हैं वो नेगेटिव सेंस में लेस्ट आता है कि जो पानी निकाले बकेट की कुछ जो बूंदें हैं वो पूरे सोर्स को गंदा कर दें। How did they know that he was untouchable? Untouchable मतलब अछूत, मतलब जिसे दूरी बनाओ, भेदभाव करो, छुआछूत करो वाली बात है ना। अब तो अनटचेबिलिटी हमारे यहाँ अपराध है, आर्टिकल 17 में इसका जिक्र है। तो उस वक्त बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। सोचिए कि गांधी जी के शुरुआती दौर में इस तरह की हरकतें थीं, बाद में तो काफ़ी फेमस हो गए थे, बड़े बड़े आंदोलन उन्होंने चलाए, लेकिन हम्बल थे, हैं? उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं गांधी हूँ। Gandhi decided to go first, तो पहले उन्होंने सोचा कि पहले मैं मुजफ्फरपुर जाता हूँ और जो चंपारण के रास्ते में पड़ता है, हम्म, क्योंकि भाई ये लोग पटना तक गए थे, अभी चंपारण कहाँ पहुँचे हैं, और वहाँ से मैं पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लूँगा कि भाई आ, क्या कंडीशन है वहाँ की, मतलब जहाँ पे हम जा रहे हैं। देन शुक्ला का मतलब है कि शुक्ला ने जो कुछ बताया है, है ना, उसके अलावा भी मैं इन्फॉर्मेशन लूँगा कि Shukla was capable of imparting. Impart मतलब होता है कि भाई जानकारी देना, बताना जो आप जानते हो, रिपोर्ट देना। तो जो भी वो बता सकता था शुक्ला, उसके अलावा मैं जो कुछ भी वहाँ की इन्फॉर्मेशन है वो मैं प्राप्त करूँगा। और इसी सिलसिले में उन्होंने एक टेलीग्राम भेजा। तब जो है टेलीग्राम वगैरह भेजा जाता था, टेलीग्राम सेवा तो ख़त्म कर दी गई। और उन्होंने भेजा उसको जे बी कृपलानी को। इनका नाम तो आपने सुना होगा, हम्म, नहीं सुना था, सुचेता कृपलानी का नाम सुना होगा, उनके हस्बैंड थे। तो उन्होंने एक टेलीग्राम भेजा, टेलीग्राम जल्दी पहुंच जाता था उस वक्त, जल्दी खबर पहचानी है तो तार टेलीग्राम वगैरह भेजा जाता था। यहाँ अकॉर्डिंगली का मतलब ये है कि जो उन्होंने सोचा था कि मुझे इन्फॉर्मेशन लेनी है तो उस सिलसिले में उन्होंने भेजा। तो भैया आर्ट्स कॉलेज मुजफ्फरनगर में थे ना, तो उन्होंने देखा था जे बी कृपलानी को टैगोर्स के शांति निकेतन स्कूल में। मुजफ्फरपुर में लोग मिडनाइट को पहुँचे और 15 अप्रैल को पहुँचे 1917 में। कृपलानी जी उनका वेट कर रहे थे स्टेशन पर और लार्ज बॉडी ऑफ स्टूडेंट्स, काफ़ी विद्यार्थी साथ में थे, गांधी जी को देखना चाहते होंगे, है ना, उन्होंने तो पढ़ा ही होगा उनके बारे में। तो वहाँ पे 2 दिन रहे, प्रोफेसर के कहाँ रहे, प्रोफेसर मलकानी के यहाँ रहे। हम्म, थोड़ी बहुत जानकारी मैं नीचे यहाँ पे दे दे रहा हूँ, है ना, जिससे मैं यहाँ पे थोड़ा सा समय ना वेस्ट करूँ। और वो भी गवर्नमेंट स्कूल में टीचर थे। और सबसे बड़ी बात यहाँ थी जो लिखी गई है कि उस वक्त it was an extraordinary thing, है ना, ये असाधारण सी बात थी, असाधारण सी चीज़ थी, मतलब ये असाधारण घटना मानी जाती थी। नॉट यूजुअल कि उन दिनों में गांधी जी कमेंटेड, गांधी जी ने खुद ये बात कही है कि फॉर ए गवर्नमेंट प्रोफेसर, मतलब एक गवर्नमेंट प्रोफेसर के लिए टू हार्बर, हार्बर का मतलब ये है कि शरण देना। वैसे तो यहाँ कॉन्टेक्चुअल मीनिंग यही है कि गांधी जी को अपने घर पे रखना, तो शरण देना, संरक्षण देना, उनको अपने घर पर रखना, एक गवर्नमेंट प्रोफेसर के लिए वो कोई ऑर्डिनरी बात नहीं थी। और ख़ासकर तब जैसे मुझ जैसा व्यक्ति हो, है ना, जो पॉलिटिकली एक्टिव हो और दक्षिण अफ्रीका में कारनामे करके आया हो। तो इसका मतलब यह है कि जो प्रोफेसर साहब थे उन्होंने भी काफ़ी हिम्मत का काम किया। स्मॉलर लोकेलिटीज़ की बात करें, the Indians were afraid to show sympathy और ये तो मतलब प्रोफेसर थे, कहा जा सकता है कि एलिट वर्ग के थे। लेकिन अगर हम छोटी छोटी जगहों की बात करें, छोटे छोटे लोगों की बात करें, तो वहाँ पे भी लोग डरे डरे रहते थे, वो सिंपैथी नहीं शो कर सकते थे और ख़ासकर उन लोगों को सिंपैथी नहीं शो कर सकते थे जो advocates of home rule. Home rule का मतलब स्वदेशी की मांग करना कि भाई अंग्रेज़ लोग चले जाओ, और एडवोकेट्स का मतलब होता है वकालत करना। वकालत करने का मतलब यहाँ पे है कि किसी के पक्ष में बोलना, तो कहेंगे भैया तुम क्यों उसकी वकालत कर रहे हो, तो ये चीज़ है। और एडवोकेट तो भाई कोर्ट में होते जानते हैं। तो गांधी जी के जो न्यूज़ थी गांधी जी के आगमन की, एडवेंट का मतलब है कि हिज अराइवल, उनके आगमन की खबर जो है वो जगह जगह फैल गई। और साथ में गांधी जी किस मिशन को लेके आए हैं ये बात भी फैल गई है ना, स्प्रेड क्विकली, और पूरे मुजफ्फरपुर में फैल गई और वहाँ से फिर चंपारण तक चली गई कि गांधी जी आने वाले हैं। तो जो शेयर क्रॉपर्स थे जो चंपारण के थे, तो उन्होंने पैदल आना शुरू कर दिया और या कन्वेंस के जरिए आना शुरू कर दिया, भाई गाड़ी वगैरह मिल गई तो उसके साथ चले आए पैदल गाड़ी से, इसको जैसे मौका मिला। और मुजफ्फरपुर के जो लॉयर्स थे, है ना, तो कॉल्ड ऑन गांधी, तो गांधी जी को उन्होंने विजिट किया और ब्रीफ हिम, ब्रीफ का मतलब है हालात के बारे में जानकारी देना, रिपोर्ट करना। तो उन्होंने उनको बताया कि भाई हालात क्या हैं, वास्तव में वास्तविकता क्या है। और दे फ्रिक्वेंटली रिप्रेजेंटेड, फ्रिक्वेंटली मतलब कभी कभार नहीं, है ना, रह रहकर अक्सर। तो वो मुजफ्फरपुर के जो लॉयर्स थे तो वो पीजेंट के ग्रुप्स को रिप्रेजेंट करते रहते थे कोर्ट में, मतलब कोर्ट में मुकदमा लड़ना और उनके पक्ष में बातचीत करना, ये सब करते रहते थे। तो उन्होंने बताया कि उनका जो केस है और किस केस के बारे में जानकारी दी, जो मुकदमे चल रहे हैं, अपने केसेस के बारे में जानकारी दी और अपनी साइज ऑफ their फी के बारे में भी बताया। अब देखिए यहाँ पे हो सकता है गांधी जी ने पूछा हो तभी बताया होगा। हम्म? गांधी जी ने लगाई डपट कायदे से, चाइडेड, या हम काम चलाऊ भाषा में बोलें, चलती भाषा में, कि चार बात सुनाई उनको, है ना, लॉयर्स को कि इतनी बड़ी बड़ी फीस लेते हो, कलेक्टिंग सच बिग फी, वो भी शेयर क्रॉपर से बेचारों से। तो I have come to the conclusion, कहा कि मैंने ये निष्कर्ष निकाला है, निर्णय लिया है, मतलब इस नतीजे पे मैं पहुंचा हूँ कि मुझे जो है कोर्ट्स में जाना छोड़ देना चाहिए। वी मतलब वी मतलब यहाँ पे लॉयर्स भी हो गए, और हमें इस तरह के कोर्ट्स में मामले ले जाने से डज लिटिल गुड, कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। और जो पीजेंट्स हैं क्रश्ड एंड फियर स्ट्रिकन, एक तो बेचारे जो है अत्याचार के तहत कुचले जा रहे हैं और डरे हुए हैं, है ना, फियर स्ट्रिकन, बहुत घबराए हुए हैं, और कोर्ट में जाने से कुछ लाभ होना नहीं है। जो लॉ कोर्ट्स है ना वो यूजलेस हैं। और उन्होंने कहा कि अगर हम सच में राहत पहुंचाना चाहते हैं, किसानों की मदद करना चाहते हैं, तो उन्हें जो उनका डर है, हमें उस डर से उनको आज़ाद करना पड़ेगा, उनके मन से डर को दूर करना पड़ेगा। तो जो भी ज़्यादातर खेती योग्य भूमि थी जहाँ पर फसल उगाई जा सकती थी, अरेबल लैंड चंपारण में, तो वो डिवाइडेड थी, मतलब बटी हुई थी।
वो बड़ी बड़ी रियासतों में बटी हुई थी, मतलब बहुत बड़े ज़मीन के टुकड़े स्टेट्स में बटी हुई थी और उनके जो मालिक हुआ करते थे वो अंग्रेज़ लोग थे और उन पे इंडियन टीनेंट्स काम करते थे। मतलब टीनेंट्स मतलब फार्मर्स, जो किसी की ज़मीन को लेके किराए पे और उस पर खेती करना और बदले में लगान देना या कुछ जो क्रॉप है उसका शेयर देना। तो जो चीफ कॉमर्शियल क्रॉप थी वहाँ की वो थी Indigo. कॉमर्शियल क्रॉप का मतलब यह है कि जिसको बेचकर पैसा कमाया जाता था, नकदी फसल थी, वाणिज्यिक फसल थी। और जो ज़मींदार थे वो कंपेल करते थे, मतलब मजबूर करते थे जो टीनेंट थे कि वो अपने जो है थ्री ट्वेंटी, ये समझ में नहीं आएगा तो फिफ्टीन परसेंट, तो अपने पंद्रह परसेंट हिस्से पर, मतलब जिसके वो जहाँ होल्डिंग्स थी उनकी, जिस ज़मीन पे वो होल्डिंग्स मतलब the size of the farm that they the tenants worked upon, तो वहाँ पर वो Indigo उगाएँ। ये कंडीशन डाली गई कि आप फसल उगाते हो तो उसके फिफ्टीन परसेंट हिस्से पे ये काम करो और जो भी पूरी फसल तैयार होती है, मतलब इंटायर की इंटायर जो फसल है उसे सरेंडर कर दो और Indigo की फसल को एज अ रेंट। मतलब मैं बहुत बड़ी ज़मीन की का मालिक हूँ, मैं लैंडलॉर्ड हूँ, तो मैंने ऐसे ऐसे ज़मीन बांटी हुई है, जहाँ टीनेंट्स ज़मीन लेके अपनी अपनी जो है यहाँ पे किराए पे अलग अलग टीनेंट्स जो हैं, यहाँ पे अलग टीनेंट, अलग टीनेंट, अलग टीनेंट, अलग टीनेंट, तो ये अपने फिफ्टीन परसेंट ज़मीन पे Indigo उगाएंगे। तो इस जो ज़मीन है, जो मेरी ज़मीन पे लोग खेती कर रहे हैं, तो इस ज़मीन की फसल का उपयोग अपने आ, घर के लोगों का पेट पालने में करेंगे ना, अपनी जीविका चलाने में करेंगे, तो भाई कुछ तो मुझे देंगे, रेंट, किराया, लगान। तो उन्हें कुछ नहीं देना, बस वो जो फिफ्टीन परसेंट पे वो जो कर रहे हैं Indigo की जो फसल उगा रहे हैं वो उनको पूरी की पूरी दे देना है, उसे घर नहीं ले जाना है। समझ लो कि बाकी तुम्हें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं देना है। तो ये अरेंजमेंट था उस वक्त, एंशंट अरेंजमेंट। और ये लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट, उस पर कॉन्ट्रैक्ट पे साइन वगैरह कराए जाते थे। प्रेजेंटली, प्रेजेंटली मतलब in a very short period of time, recently, तो उसी समय, मतलब जिस समय ये सब अरेंजमेंट था उस समय आप कह सकते हो कि कुछ समय बाद, मतलब अरेंजमेंट कुछ समय बाद, presently after a short time, जो लैंडलॉर्ड था उसको पता चला, जो लैंडलॉर्ड सॉरी सॉरी कोई एक लैंडलॉर्ड तो है नहीं, जो ज़मींदार थे उन्हें पता चला कि जर्मनी में एक सिंथेटिक डाई बन गई है। हाँ, जर्मनी में ही मतलब सिंथेटिक डाई का यूज़ होता था। तो दे देयर अपॉन, मतलब इस वजह से उन्होंने क्या किया, देयर अपॉन मतलब होता है कि उसके बाद, है ना, तो they thereupon obtained agreement, तो उन्होंने क्या किया कि एग्रीमेंट्स ऐसे ऐसे ले लिए शेयर क्रॉपर से कि वो उन्हें कंपेंसेशन दें, मतलब कि मुआवजा दें और मतलब पैसा दें एक प्रकार से उनको, कि फॉर बीइंग रिलीज्ड, जो उन्हें छोड़ा जा रहा है, मतलब अपने अपने को छुटकारा पाने के लिए, मुक्ति पाने के लिए फिफ्टीन परसेंट का जो कंडीशन लगाई गई थी, जो कॉन्ट्रैक्ट बनाया गया था यहाँ पे जो हमने देखा था, तो उस कॉन्ट्रैक्ट में जो फिफ्टीन परसेंट का जो कंडीशन लगाई गई थी कि आपको Indigo उगाना ही उगाना है, तो अब लैंडलॉर्ड्स को पता चला कि भाई उसकी कोई मार्केट तो ज़्यादा रहेगी नहीं क्योंकि सिंथेटिक डाई आ चुकी है, तो फिफ्टीन परसेंट पे उगाकर हम करेंगे क्या, तो हमें ज़मीन छोड़नी पड़ेगी। तो वहाँ पे भी पैसा ऐंठने के चक्कर में थे कि भैया अगर हम फिफ्टीन परसेंट के एग्रीमेंट से बाहर होना चाहते हो क्योंकि दो साल का कॉन्ट्रैक्ट है, तो तुम ऐसा करो कि हमें कुछ पैसा दो तो हम तुम्हें फिफ्टीन परसेंट वाले जो कंडीशन है उसे मुक्त कर देंगे। ये बात यहाँ पर उन्होंने डाली, मतलब क्या बात है, जब उन्हें फ़ायदा नहीं है, अब उन्हें Indigo नहीं चाहिए, तो 15% को भी छोड़ने के लिए पैसा मांग रहे हैं अलग से, क्योंकि उन्हें नुकसान होगा, क्योंकि Indigo की मार्केट अब ज़्यादा नहीं रही। तो बताइए किसानों को ही त्रस्त कर रहे हैं। तो जो शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट था तो वो अर्कशम था। और यहाँ पे कुछ बताया, अर्कशम मतलब होता है कि बहुत ही कष्टप्रद, दुखदाई, परेशान करने वाला था। तो कई लोगों ने तो जो है वो मतलब इच्छा से ही साइन कर दिया कि चलो ठीक है, कुछ ले दे के छुटकारा पाओ। लेकिन जिन लोगों ने रेजिस्ट किया, विरोध किया, है ना, और इंगेज लॉयर्स, लॉयर्स को उन्होंने लगा दिया और मतलब वकील कर लिए उन्होंने, है ना, इंगेज मतलब मतलब कि लॉयर्स को उन्होंने इंगेज किया। तो लैंडलॉर्ड्स ने क्या किया, ठग्स को, मतलब जो लठायत गुंडे बदमाशों को हायर कर लिया, कि ले जाके पीटो पीटो पाटो उनको। अब उस समय ना मीडिया था उस टाइप का कि भाई चलो रिकॉर्ड कर लो, पकड़ जाएंगे, ऐसा कुछ था नहीं। तो meanwhile the information about synthetic indigo, तो इस बीच जो है सिंथेटिक Indigo की बात जो है, जो कि नेचुरल नहीं होती है, वो इलिटरेट पीजेंट्स तक पहुंच गई, है ना। तो इलिटरेट पीजेंट का मतलब ये है कि भाई जो पढ़े लिखे किसान नहीं थे उनको भी पता चल गया, और जिन्होंने साइन किया था, अब बताइए उन लोगों ने साइन कर दिया था इनके चक्कर में आके कि भैया ठीक है कुछ ले लो, तो and they wanted their money, तो अब वो पैसा वापस चाहते थे, है ना। उन्हें बात समझ में आ गई कि ये हमको बता रहे थे कि हम 15% कंडीशन से मुक्ति दे देंगे, पूरी ज़मीन तुम्हारी हो जाएगी, है ना, उस पर खेती करो। तो ये चक्कर है, मतलब इनको Indigo नहीं चाहिए था। अब क्यों नहीं चाहिए था, क्योंकि सिंथेटिक डाई आ चुकी थी और अब वो 15% के Indigo का क्या यूज़ करते, इसलिए छोड़ना चाहते थे। और हमें लगा कि हम पे एहसान कर रहे हैं, तो हमने पैसा दे दिया था उनको कंपेंसेशन के रूप में। तो उन्हें असलियत पता चली कि भाई उनकी तो मजबूरी थी छोड़ना। और ठीक इसी माहौल में गांधी जी चंपारण में पहुंचते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने सच्चाइयाँ जानने की कोशिश की कि भाई फैक्ट्स वगैरह क्या हैं। और सबसे पहले उन्होंने विजिट किया जो secretary of the British landlords association, जो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड थे ना, तो उन्होंने अपना एसोसिएशन बनाया हुआ था, तो उसके सेक्रेटरी से वो मिले, है ना, secretary of the British landlords association, कि भाई उनके सचिव से बातचीत की जाए, जो सारे ज़मींदार जो है वहाँ पे, है ना, वहाँ तक बात पहुँचेगी तब। तो सेक्रेटरी ने उन्हें बताया कि भाई वो उनको सूचना उन्हें दे नहीं सकते गांधी जी को, क्योंकि गांधी जी एक आउटसाइडर हैं, इस गांव के हैं नहीं, और क्यों दें हम उन्हें। तो गांधी जी ने उत्तर दिया कि वो कोई आउटसाइडर नहीं है भैया। और फिर गांधी जी ने क्या किया कि गांधी जी ने फिर ब्रिटिश ऑफिशियल कमिश्नर को विजिट किया, और ये कमिश्नर तिरहुत डिवीज़न के थे, मतलब एक एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीज़न है, और वहाँ पे एक कमिश्नरी थी। जैसे जिस इलाके में मैं रहता हूँ वहाँ का जो कमिश्नर है वो प्रयागराज का है, वहाँ पे बैठते हैं, उनकी सीट वहाँ पे है। तो नेक्स्ट विजिट उनकी जो है वो मतलब देखिए भाई गांधी जी तो लॉयर भी रहे हैं, पढ़े लिखे हैं, और उन्होंने अफ्रीका में काफ़ी कुछ अनुभव हासिल किया था कि भाई हमें एडमिनिस्ट्रेशन से ही तो बात करनी पड़ेगी। कभी-कभी क्या होता है कि अधिकारियों को नहीं पता होती है यहाँ पे क्या हो रहा है। तो वो तिरहुत डिवीज़न के कमिश्नर से मिले, क्योंकि जो चंपारण है वो इसी डिवीज़न में आता था, चंपारण डिस्ट्रिक्ट। तो देखिए बातचीत में क्या है कि कमिश्नर ने क्या कहा, तो गांधी जी उसको बता रहे हैं, गांधी जी रिपोर्ट्स है ना, कि गांधी जी ने कहा कि कमिश्नर प्रोसीडेड टू बुली, मतलब मुझ पर धौंस जमाना, धमकाना, मुझे धमकाने की कोशिश की और मुझे सलाह दी कि फोर्थ विथ, फौरन तत्काल इसी समय तिरहुत को छोड़ दो, इस मंडल से निकल जाओ। और गांधी जी भैया जब स्टेशन पे फेंक दिया गया था तब नहीं गए अफ्रीका को छोड़ के, तो क्या जाएंगे? गांधी जी नहीं गए, डिड नॉट लीव। बजाय, इसकी बजाय उन्होंने क्या किया कि वो मोतिहारी चले गए। तो मोतिहारी है वहाँ पे बगल में डिस्ट्रिक्ट, वो मोतिहारी चले गए जो कि चंपारण की कैपिटल, और अब तो कैपिटल की आवश्यकता ही नहीं है, हम्म, ज़िले की कौन सी कैपिटल होती है। तो कई लॉयर्स उनके साथ गए थे, अकम्पनीड मतलब उनके साथ साथ गए। और रेलवे स्टेशन पे क्या हुआ कि वास्ट मल्टीट्यूड, मल्टीट्यूड का मतलब आम जनता का जमघट, तरह तरह के लोग वहाँ पर, आम लोग आए हुए थे। और विशाल का मतलब यह है कि काफ़ी ज़्यादा तादाद में आए थे गांधी जी को सी ऑफ करने के लिए। तो उन्होंने गांधी जी को ग्रीट किया, मतलब नमस्कार करना, प्रणाम करना। और उसके बाद फिर मोतिहारी आए हैं ना, तो एक घर में गए और उसे अपना हेडक्वार्टर बना लिया, कार्यालय बना लिया कि भाई यहीं से बैठे बैठे काम मुझे करना है, चंपारण से मोतिहारी में। और वहाँ पे अपनी जांच पड़ताल शुरू कर दी, इन्वेस्टिगेशन उन्होंने करने शुरू कर दिए। और तभी कुछ ऐसी रिपोर्ट आई और छपी भी होगी हो सकता है अखबार वगैरह में कि एक पीजेंट है जिसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं हुआ है, दुर्व्यवहार हुआ है, ही इज़ मल्टीट्रेटेड, और पास के गांव की बात है। तो गांधी जी ने निर्णय किया कि वो जाएंगे और देखेंगे, है ना, टू गो एंड सी। अगली सुबह नेक्स्ट मॉर्निंग को गांधी जी ने रवाना हुए, स्टार्टेड आउट, और वो एलिफेंट की बैक पर रवाना हुए, हम्म, और वो ज़्यादा दूर नहीं गए थे, हैड नॉट प्रोसीडेड फार, कि एक पुलिस सुप्रिंटेंडेंट था, उसने टुक ओवर किया उनको। वो संदेशवाहक था, सरकार का जो मैसेज वो लेके आया था, तो वो एकदम मतलब उनको पास्ट कर पा, उनके बगल से गुजरता हुआ जाके हाथी के सामने खड़ा हो गया और एक ऑर्डर थमा दिया उनके हाथ में कि भैया आप यहाँ से लौट जाओ, मोतिहारी की तरफ कस्बे में, गांव से हट जाओ। गांधी जी मान गए। अनुपालन करना, कंप्लाइड मतलब जो कहा गया है उस ऑर्डर को फॉलो करना। तो मैसेंजर ड्रॉप गांधी, मतलब मैसेंजर साथ साथ था, गांधी जी को आ, को घर पे ले गया जहां वो ठहरे हुए थे, और वहां उन्हें ऑफिशियल नोटिस पकड़ाया जो सरकार की तरफ से आया था कि क्विट चंपारण, चंपारण को छोड़ दो इमीडिएटली, तुरंत छोड़ दो। गांधी जी ने साइन कर दिया रसीद पे, क्योंकि जब साइन कर देते हो तो इसका मतलब यह है कि आपको वो नोटिस मिल गई है। और उसके लेकिन उसके ऊपर लिख भी दिया उन्होंने, क्या लिखा कि he would disobey the order. और यहीं से वो सरकार से मोहड़ा लेने के लिए, अब इनकाउंटर करने के लिए तैयार थे, और यहीं से गांधी जी को अपनी स्ट्रेटजी बनानी थी। अब तो जब उन्होंने लिख के भेजा तो उसका परिणाम भी भुगतना था, consequence as a result, consequence मतलब। तो गांधी जी को एक समन मिला। समन का मतलब होता है कि भाई कोर्ट से बुलावा आना, कि हाजिर हो कोर्ट में। तो अगले दिन उन्हें मुकदमे के लिए ठोक दिया गया होगा, एफ आई आर वगैरह दायर कर दी गई होगी हमको लगता है। तो पूरी रात गांधी जी सोए नहीं, जगते रहे। उन्होंने टेलीग्राफ भेजा राजेंद्र प्रसाद को, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद तो मिले नहीं थे जब वो गए थे, बाहर गए हुए थे। और उस वक्त भाई बाहर आना जाना कोई बहुत तेज़ आवागमन के साधन थे नहीं।
तो उन्हें कहा कि आप बिहार आ जाओ और कुछ इन्फ्लुएंशियल फ्रेंड्स के साथ आओ, मतलब अकेले मत आओ, कुछ प्रभावशाली दोस्तों के साथ आओ जिनसे कुछ मदद मिल सके। और उसके बाद उन्होंने दिशा निर्देश वगैरह जारी किए अपने आश्रम को, जहाँ क्योंकि भाई वो आश्रम में तो थे नहीं अपने और गुजरात में, तो उन्होंने वहाँ पे तार भेजा। हम्म, तार भी बहुत जल्दी पहुँचता है, और ये तार उन्होंने वायसराय को भेजा। अब वायसराय तो भारत का एक ही होता था, वही गवर्नर जनरल है, वही वायसराय है ना। तो सुबह चूँकि उनको अदालत में जाना था, तो मोतिहारी में क्या माहौल था कि जो टाउन था black with peasants. Black with peasants मतलब कि ब्लैक का मतलब ये भी आप बहुत गुस्से में हो, then you are also called you are looking black today. और ब्लैक का मतलब काला भी होता है, तो भाई इंडियंस को काला समझते थे। और दूसरा अर्थ ये निकाल सकते हैं कि यहाँ पर सड़क पर इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि रोशनी नहीं पड़ पा रही थी, सड़क पर लोग ही लोग दिखाई दे रहे थे, एंड दे वर ब्लैक। तो हम ये कह सकते हैं कि a lot of people were there, भीड़ जमा थी वहाँ पर, सिर ही सिर दिखाई दे रहे थे लोगों के। और उन्हें गांधी जी के रिकॉर्ड के बारे में नहीं पता था कि साउथ अफ्रीका में गांधी जी क्या करके आए हैं 20 साल बिता के। उन लोगों ने सिर्फ इतना ही सुना था, मेडली मतलब सिर्फ इतना ही सुना था कि महात्मा गांधी उनकी मदद करना चाहते थे और मददगार के लिए वो सपोर्ट करने के लिए आए थे। और ये भी पता चला कि भाई मददगार जो हमारा है वो परेशानी में है, मुकदमा डाल दिया गया है, और परेशानी में विद द अथॉरिटी जो अंग्रेज अधिकारी हैं उनके साथ, वो उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं कर रहे हैं। तो they are spontaneous. देखिए स्पॉन्टेनियस का मतलब होता है कि अपने आप बिना किसी तैयारी के, बिना किसी प्री थॉट के, बिना किसी प्री प्लानिंग के अपने आप स्वतः ही नेचुरली हो जाए, स्पॉन्टेनियस, तुरंत, बिना बनाया हुआ पहले से। तो जब ये खबर फैली तो सुनते ही अपने आप ही ये लोग स्वतः ही नेचुरली डेमोन्स्ट्रेशन करने के लिए आ गए, हज़ारों की तादाद में थे और उन्होंने घेरा हुआ था कोर्ट हाउस को। And this was the beginning of their liberation. Liberation का मतलब मुक्ति, मुक्ति का मतलब फ्रीडम, फ्रीडम का मतलब किसी समस्या से छुटकारा मिलेगा। तो गांधी जी ने जैसे कहा था कि 1917 में ही नींव पड़ी कि मुझे अंग्रेज़ों को भगाना है यहाँ से, और ये जो डिमॉन्स्ट्रेशन था इन्होंने इसको एक यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में लिया है कि लोगों का यहाँ आके धरना देना और ये सब प्रदर्शन करना, ये जनशक्ति है, जनता की ताकत है, पावर ऑफ द पीपल। और यही पावर ऑफ द पीपल मुझे यूज करनी है, क्योंकि यही power of the people will is the beginning of their liberation. यही उन्हें मुक्ति दिलाएगी कि लोगों की शक्ति का ही इस्तेमाल करके हम लोगों को अंग्रेजों से मुक्ति दिला सकते हैं। एकता में बल होता है। द ऑफिशियल्स फेल्ट पावरलेस। अब जो वहाँ पे अधिकारी थे इनकी संख्या कितनी होगी, कम होगी। वे अपने आप को पावरलेस पा रहे थे, मतलब कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे, और बिना गांधी जी के कोऑपरेशन के वो कंट्रोल नहीं कर सकते थे कि भी गांधी जी आप ही चुप करा दो, आप ही कह दो शांत शांत तो शांत हो जाएंगे। तो उन्होंने मदद की, हेल्प मतलब गांधी जी ने मदद की, रेगुलेट द क्राउड की, क्राउड के नियमन करने के लिए, कंट्रोल करने में मदद की, भीड़ को संभालने में मदद की, रेगुलेट। और वो पोलाइट भी थे, फ्रेंडली भी थे। कौन? गांधी जी। मतलब गांधी जी में कोई गुस्सा नहीं था, वो शांत तरीके से पेश आ रहे थे। And he was giving them concrete proof. Concrete proof का मतलब होता है ठोस सबूत। ठोस सबूत का मतलब होता है कि फिजिकल एविडेंस दिए, खाली बातों से नहीं कि ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, सॉलिड प्रूफ दिए कि There might, माइट का मतलब होता है शक्ति, यहाँ पे शक्ति है मतलब उनकी जो पावर है अंग्रेज़ों की, कि देयर माइट उनकी शक्ति हिदर टू अभी तक, है ना, अभी मैं जो बात कर रहा हूँ अभी तक, ड्रेडेड लोग इसे डरते थे, मतलब it was feared, the people were afraid of the might of the English people, and unquestioned मतलब कोई प्रश्न भी उनसे नहीं करता था, बिना बिना जवाबदेही के, बिना किसी रिस्पॉन्सिबिलिटी के, अनक्वेश्चन्ड उनकी अथॉरिटी को लोग डरते थे, घबरा के मानते थे। कुड बी चैलेंज्ड। तो यहाँ जो खड़े होकर मैं सबूत दे रहा हूँ, बात कर रहा हूँ, और लोग जो हैं इकट्ठा हैं, ये इस बात को बताते हैं कि जो माइट है अंग्रेज़ों की, जो अभी तक जिससे लोग घबराते थे और कोई प्रश्न करने की हिम्मत नहीं करता था, उनके एक्शंस पे सवाल नहीं उठाता था, अब वो चैलेंज हो रहा है। अब हम आपसे सवाल करेंगे, आपको जवाब देना पड़ेगा, हम बताएंगे कि आप अत्याचार करते हो और आपको उसके लिए सज़ा आपको मिलनी चाहिए। तो अनक्वेश्चन्ड आपका हर हरकत नहीं जाएगी, अब आपको रिस्पॉन्सिबल ठहराएंगे हम। ये है गांधी जी, हिम्मत वाले थे। अब भैया जो सरकार जो है बैफल्ड हो गई, बैफल को मतलब हैरान, मतलब समझ में नहीं आ रहा क्या करें, कंफ्यूज्ड, चकरा गई क्या करें, भीड़ अलग है, गांधी जी मानने को राजी नहीं है। तो जो प्रोसिक्यूटर था, मतलब जो वकील था सरकार की तरफ से, जो रिप्रेजेंट कर रहा था केस को, उसने जज से कहा कि भैया आप टाल दो मुकदमे को, हम्म और अपेरेंटली मतलब क्लियरली साफ साफ नज़र आ रहा है, the authorities wish to consult their support superiors, जो अथॉरिटीज़ हैं, जो अंग्रेज के जो मतलब ऑफिशियल कर्मचारी वगैरह हैं, अधिकारी वगैरह हैं, वो अपने सुपीरियर से बातचीत करना चाहते हैं, मतलब अपने बड़े अधिकारियों से कि भैया ऐसा मामला है, करें क्या, है ना, पब्लिक तो सवाल खड़ा कर रही है और विरोध करने के लिए आई हुई है। तो गांधी जी ने कहा ये क्या है, देरी कर रहे हो, अरे मुकदमे की सुनवाई करना है करो, मैं खड़ा हूँ, आया हूँ, यहाँ पे मुझे समन मिला था, मैं हाजिर हुआ हूँ, और मुकदमा तो अपनी जगह होगा, कोर्ट के अंदर जाएंगे अपनी जगह जाएंगे। उन्होंने बल्कि एक स्टेटमेंट पढ़ के सुना दिया और उन्होंने प्लीड गिल्टी किया। प्लीडेड गिल्टी का मतलब होता है, देखिए गिल्टी का मतलब दोषी, कि आपने गलत काम किया है, और प्लीड का मतलब यहाँ पे वकालत करना ही है, सफाई पेश करना एक प्रकार से। तो उन्होंने उस स्टेटमेंट में अपने आप को कहा कि मैंने कानून तोड़ा है, मैंने गलती की है, इस पक्ष में उन्होंने बोला, दैट प्लीडेड गिल्टी। उन्होंने कहा कि वो शामिल थे, उन्होंने कोर्ट को बताया कि in a conflict of duties, conflict of duties यहाँ पे फ्रेज यूज हुआ है। देखिए कॉन्फ्लिक्ट का मतलब होता है टकराहट, टकराहट कम से कम दो लोगों के बीच में होगी, दो चीज़ों के बीच में होगी, और ड्यूटीज़ का मतलब होता है कर्तव्य। तो contact of duty, conflict of duties का मतलब होता है कि मुझे दो काम करने हैं और दोनों आपस में टकरा रहे हैं। कहने का मतलब यह है कि मेरी जो ड्यूटीज़ हैं, एक तरफ गवर्नमेंट को लेकर ड्यूटीज़ है, उन्होंने समन भेजा है तो मुझे कोर्ट में हासिल हाजिर होना है और उनके आदेश को मानना है, और दूसरी ड्यूटी जो है वो मैं करता हूँ, तो ये दोनों ड्यूटी आपस में टकराती हैं, मतलब एक दूसरे के अपोजिट हैं। इसे पूरा करता हूँ तो ये छूटती है, इसे पूरा करता हूँ तो ये छूटती है। तो कर्तव्यों का आपस में टकराना, मेरे दोनों फ़र्ज आपस में टकरा रहे हैं, क्या करूँ? तो उन्होंने बताया कि एक तरफ तो क्या है कि मैं कोई बैड एग्जाम्पल सेट नहीं करना चाहता लॉ ब्रेकर के रूप में, कि भाई सरकार ने कोई आदेश दिया और मैं ना मानूं तो कानून को तोड़ने वाला कहलाऊंगा, लॉ ब्रेकर कहलाऊंगा, और ये मुझे पसंद नहीं है। तो मैं कोई बैड एग्जाम्पल नहीं पेश करना चाहता, इसलिए बता रहा हूँ कि भैया मैं दोषी हूँ और कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ का दोषी हूँ कि मैं अगर मैंने रिसीट ली और मैंने कहा कि मैं नहीं मानूंगा, डिसोबे करूँगा, नहीं जाऊँगा चंपारण छोड़ के, वो आदेश छोड़ने का है, तो भैया मैं लॉ ब्रेक कर रहा हूँ, मैं गिल्टी हूँ। दूसरी तरफ उन्होंने कहा अदर हैंड कि टू रेंडर, रेंडर माने हमें प्रदान करना, to give the humanitarian aid and national service. Humanitarian aid का मतलब होता है कि मानवता की खातिर, नेशनल सर्विस का मतलब होता है राष्ट्र सेवा, राष्ट्र सेवा मतलब जनता की सेवा, देश की खातिर। तो हमें बलिदान करना पड़ता है ना कि एक तरफ तो सरकार की बातें मानने की बात है, नहीं मानी तो मैं I am pleading guilty. दूसरी तरफ यह है कि मानवता की सेवा करना, मानव हित की बात करना, ये भी मेरा फ़र्ज़ है, ये भी मेरा ड्यूटी है, तो इसे मैं करना चाहता हूँ, तो ये तोड़नी पड़ रही है, अपनी सरकार की बातों को मानने से इनकार करना पड़ रहा है। तो मुझे दोनों में से कोई एक पालन करना है, तो ये सेकंड वाला ज़्यादा बेटर है। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा कि for which I he had come, क्योंकि मैं आया ही इसी फ़र्ज़ को निभाने के लिए हूँ, तो दूसरे फ़र्ज़ को नहीं निभा पाया तो सज़ा दे दो। क्योंकि ही disregarded the order to leave, क्योंकि उन्होंने जो जाने का जो आदेश था उसे डिसरिगार्ड किया, he did not respect it, नज़रअंदाज किया, इग्नोर किया। Not for want of respect, ऐसा नहीं है कि मैंने जो ना जान मतलब जाने के आदेश की अवज्ञा की, वांट ऑफ रिस्पेक्ट कि मुझे मैं सम्मान नहीं करता इस तरह के आदेश का, क्योंकि भाई ये लॉफुल अथॉरिटी है और एडमिनिस्ट्रेशन से आई है, सरकार की तरफ से आई है, तो मैं इसका भी सम्मान करता हूँ। But in obedience to the higher law. तो यहाँ ये वजह बता रहे हैं कि जो मैंने डिसरिगार्ड किया, ये disregard out of want of respect की वजह से नहीं किया, बल्कि वो ये बताते हैं कि मैंने, मैंने क्यों डिसरिगार्ड किया, मैंने क्यों जाने से इनकार कर रहा हूँ। In obedience of the higher law of our being. Being का मतलब होता है ये मानवता, ह्यूमैनिटी, ईश्वर ने जो हमें बना के भेजा है, हमारे अंदर जो इंसान बसता है उसके लिए है। द वॉइस ऑफ कॉन्सेंस, अंतरात्मा की आवाज़, हमारी मन में जो हमारी अच्छाई है, हमारी गुडविल है, हमारे गुड थॉट्स हैं, वो हमें क्या कहते हैं, राइट एंड रॉन्ग का जो हमारा सेंस है वो हमें क्या कहता है, वो है हमारा कॉन्सेंस। तो उन्होंने कहा कि मैंने जो ना जाने का आदेश है, आज जाने का आदेश है, इसको डिसरिगार्ड इसलिए किया क्योंकि मैं मानना चाहता हूँ, फॉलो करना चाहता हूँ इससे भी बड़े कानून को जो कि ईश्वर का है, और वो कानून है इंसानियत का और अंतरात्मा की आवाज़ जो मुझे कह रही है, मैं उसे मानना चाहता हूँ, because it is from inside, inside from a being like me, and this voice is the voice of God. तो मैं इसका पालन करना चाहता हूँ, इस वजह से मुझे उसका पालन नहीं करना कर पा रहा हूँ। दोनों चीज़ें साथ नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़ है ना, यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ ड्यूटीज़। और फिर उन्होंने कहा भैया कितनी पेनाल्टी लगेगी, लाओ भर दें, सज़ा देनी है तो सज़ा दे दो। The magistrate announce that he would pronounce the sentence after two hour recess. तो मजिस्ट्रेट भाई देखिए मजिस्ट्रेट था और जनता की ताकत लेके आए थे गांधी जी, है ना।
अकेले तो थे नहीं। तो उन्होंने कहा भाई प्रोनाउंस करेंगे जो जजमेंट है, सेंटेंस मतलब सज़ा सुनाएंगे दो घंटे बाद। उन्होंने रिसेस कर दिया, ब्रेक कर दिया और गांधी जी से कहा कि भैया बेल फर्निश कर दो। फर्निश का मतलब होता है कि मतलब जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उन्हें उपलब्ध कराओ, सप्लाई। तो उन्होंने कहा कि तुम बेल ले लो भाई गांधी जी, और गांधी जी के कागजात तैयार करा लो, दो घंटे का मैं समय दे रहा हूँ। मतलब ये राजनीति थी यहाँ पे, और इन 120 मिनट में आप कर लो काम सब, और मैं आपको बेल दे दूँगा, सज़ा से आप बच जाओगे। देखिए ऐसे समय में हमें सोचना होता है, हमें निर्णय लेना होता है। तो गांधी जी ने कहा नो, कोई बेल वोल नहीं चाहिए। जज ने कहा भैया इनको छोड़ दो, कौन आफत मोल ले, है ना, तो बिना बेल बेल के ही छोड़ दिया। ये है डटे रहने का। अरे इसमें रिस्क होता है भाई, मान लीजिए कठिन सज़ा सुनाई देते। When the court reconvene, जब कोर्ट दोबारा बैठती है और जज ने कहा कि he would not deliver the judgement. यहाँ डिलीवर का मतलब होता है कि अपना जजमेंट वो नहीं सुनाएंगे और कई दिनों तक नहीं सुनाएंगे। भाई वो जजेस भी तो अंग्रेज़ों के अधीन ही थे एक प्रकार से, है ना। तो अब बल्कि इस बीच meanwhile he allowed Gandhi to remain at liberty. उन्होंने कहा गांधी जी सेंटेंस में सुना नहीं रहा हूँ, तब तक आप फ्री हैं कुछ भी करने के लिए। जज अच्छा था। अब ये वाला हिस्सा आप इसके सेकेंड पार्ट में, अब ये वाला हिस्सा हम इसके सेकेंड पार्ट में स्टडी करेंगे। तो इस ट्यूटोरियल को तो यहीं ख़त्म करते हैं। अगले पार्ट में हम रेस्ट ऑफ द चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। So till then keep learning and studying. Bye bye.